गर्मी की छुटियां सुरू होते ही आर्मी पब्लिक स्कूल रामगर कैंट में 16-31 मही तक नीशूल्क समर कैम का योजन किया गया था इस समर कैम का उदेश चातरों को किताबी ग्यान के साथ साथ जीवन उपयोगी व्यवहारिक ग्यान और विभिन कौसलों से अवगत कराना था इसमें छातरों की आर्चरी, बॉली बॉल, बैड्मींटन, बास्केट बॉल, ड्रॉइंग, आर्ट एंड क्राफ्ट, मित्ते और संगीत जैसे कई विषयों में बारिके से सिक्षा दी गई समर कैंप ने ना केवल बच्चों को नई चीजे सीखने का मौका दिया, बलकि उनके आत्मविश्वास को भी बढ़ाया इस कैंप ने बच्चों को विभिन छेत्रों में अपनी प्रतीभा को पहचानने और निखारने का अवसर प्रदान किया, जो उनके भविश्य के विकास में सहायक सिध होगा ये सत्र सुभा साद बजे से साड़े दस बजे और साम में साड़े चार बजे से छे बजे तक चला इन सत्रों के दोरान बच्चों में काफी उत्सा देखा गया और बच्चों ने गतिवीदियों में बढ़ चड़ कर भाग लिया सिच्छक और सिच्चिकाओं ने बच्चों का मार्ग दर्सन करने में महत्वपूर्ण भूमिकानी भाई वा बच्चों को हर गती वीधी में बहतर बनाने के लिए उन्हें प्रसाहित किया कक्षा दसवी और बारवी के चात्रों के लिए विसेश कच्चाएं भी आयोजित की गई जिसमें उनकी परिक्षा की तयारी और अन्य महत्वपूर्ण विसयों पर ध्यान दिया गया था समर कैम्प में वरिये सारीरिक सिक्षक, PPS राठोर, अरपना पांडे, केडी पाठक, नीशा जैन, धिरेंद्र कुमार, सिवजनम सिंग, संधी प्राना, मोहन विश्व कर्मा, संजीव कुमार, तानिया हलदार और एपी शो, इत्यादी ने सक्रियता से भाग लिया और बच्चों को प्रसाहित किया, समर कैम्प के समापन समाहरों में बख्चों ने, अपनी प्रतीभा का प्रदर्सन करते हुए, नित्ते, संगीत, बालिवॉल और अन्नेगती वीदियों में अपने कौसल का प्रदर्सन किया, जिसे देखकर सिचगन भी प्रभावित हुए विद्याले के प्राचारे पंकश कुमार जैन ने कहा कि ये कैम्प बच्चों के लिए काफी लाप्रद सिध हुआ, साथ ही ये भी कहा कि टीम भावना पर जोड़ देने चाहिए और उन्हें विसेश रूप से समर्पन अनुसासन समनवय आनंदोर जैसे बिंद्योप को प् सिच्छकों ने भी सभी बच्चों को सुपकामनाय दी